हेलो फ्रेंड्स यह सुकदे तरने जाच चैनल है तो इस वीडियो में जो है हम Cruyx Gone करेंगे तो फ्रेंड्स यह हमारे पास Kappi Culture ब्रैंड के Double Wall Stainless Steel Coffee मक्व। तो चलिए फ्रेंड्स आसा इस्के पर बात करें तो फ्रेंडस नेट कैपस्टी जो है इस मग की 250 एमल है नेट वेड जो है 8.4 ओज है और फ्रेंड्स स्टेडने स्टील है डबल वाल है और इंसोलेटिड इसकी बोडी है तो चलिए आप हम इसकी क्वाल्टी दिखाते हैं तो आप यह देख सकते हैं तो आराउंड 650 रुपए का वाइट वाला मंग मिलेगा तो अगर हम बजार में हम देखते हैं अगर नॉर्मल शोप में जाते हैं तो अगर आप बिना इसके लेते हो मतब मेटैलिक पेंट के तो आ काफी अच्छा है हाड है और इसमें जो इन्होंने दावा किया है कि जो है स्टालडी इस दा न्यू स्टेंडर तो आप इस मग को आप देख रहे हैं तो काफी इतना मजबूत है कि यह असानी से टूटेगा भी नहीं अन ब्रेकेबल है नीचे से भी आप देखोगे तो बह करके दिखाते हैं क्योंकि हम इसमें ज्यादा बताने लाइक कुछ है नहीं तो आपको जो है अगर इसका नेट वजन आप देखोगे तो अगर यह हमारे पास जो है पोकेट तो यह देखे जीरो ग्राम जो है अगर यह हो जाए टेरिंग होने में कैलिब्रेट करने में तो आप यह देख सकते हैं इसका जो नेट वजन जो है पर मग जो है एक सो साथ या एक सो बासट गराम के आस पास है और काफी मजबूत है और यहां पर आप देख रहे हैं यह वाला जो यह आपका जो हैंडल है वो भी स्टील का बनाओ है और यहां से वेल्ड किया गया है तो मतलब जो है यह असानी से तूटेगा नहीं मतलब मैंने कई सारे कोफी या टी मग में देखा है कि वो पलास्टी का चिप्का देते हैं तो उस में चांसि दोते हैं कि पलास्टी का यह पकाफी मजबूत है हार है तो आप कर बजट करते है तो फ्रेंड्स आप इसको जरूर ओडर कर सकते हैं कोफी मग जो है वो आपको अराउंड 850 रुपय के आसपास पड़ेगा तो फ्रेंड्स यह था लबाउट इस वीडियो को आप जरूर लाइक कीजिए को डाउट आप कमेंड बॉक्स में पूछ सकते हैं धन्यवाद तो 650 में 2 मग मिलें अगर आप चाहो तो इसको 4 या 6 में भी खटे मंगवा सकते हैं सिरफ अमजोन पर ही मिल रहा है और 10 डेज में आप इसको वापिस रिटर्न भी कर सकते हैं अगर आपको यह पसंद ना आए तो